क्लास नैक्स हमारा असैसरी का second chapter is these stone age जैसे हमें पता है कि जो early human beings थे हमसे पहले human beings थे वो simple life जीते थे ठीक है वो गुफोओं में रहते थे, ट्रीज की उपर रहते थे, जो अपनी बॉड़ी है वो द्रक्तों के शिलके से, शाल से और एनिमल्स की स्किन से, फर्श से वो क्या करते थे, कवर करते थे, वो simple tools, simple हथ्यार यूज करते थे, जो की स्टोन से बनी, पत्रों से याँ फिर आनिमल लिविंग विंग Indre स्य बादियों जो स्टू ने परिए बरें नहीं इसा था ग्यु टिनी आुर जो और गोने नोलेज ने चाहिए और जो लोने वह उ нем यहां नेनिगून, जो वकाम क exec दो प्रणे जो living beings ते वो कैसे रहते थे तीक है next जो human history है उसको stone age को तीन पार्ट में divide किया गा जब वो stone use करते है stone की बनी हुए चीज़े use करते हैं तो ऐसी age को वो क्या बोलते हैं ऐसे time को क्या बोलते है stone age बोलते हैं जो stone age वो मेलनी तीन ताइप में आगे उन्हें डिवाइड करी थी फरस्त है petiolythic age old stone age भी बोलते हो mesolithic age middle stone age भी बोलते हो नियोलेथिक एज new stone age भी बोलते हो तो सबसे पहले हम old age stone की बात करे है जैसे हम अंहां पेली लिथी का में स्टून मतलब बना हुआ जो से बढ़ बी है सी जब तो इस एक जगह से दूसरी जगह घूंबते थे बहुते रहते थे और कि समस्다 पानी के तालाश में वो मेंली क्या थे मतलझ आनिमल्स का घृूप में हंट करते चिके उनको अनका शिकार करते थे वह हंट से मlaw जान आप किसी बीच को जेटे लृगे हो जाता तिया जैसे कि वह आप किसी बीच को बहु हा थे तो तो उसी चीज का क्या होता आगे पेड जैसे हो जाता ना ग्रो करता है तुने यह नहीं पता था कि कैसे यह हम सब कर सकते जैसे आज का अगरी कल्चूर उन्हें इस सम चिजों के बारे में पता था वह सिम्पल एनिवर्स को हंट करते थे फिश को पकड़ते थे जैसे फूरू एनिमल्कों इतना चेस करते थे तद गब तक थक ने जा था ठीक है कभी कभी हो क्या करते थे हैं उन एनिमल्स को पकड़ भी लेते थे ठीक है मतलब छोटे-छोटे खड़े बिना देते ठीक है हूल बना देते थी अधिक बना देते थी नेक्स वू जो प्लॉस ने पहनते थी जब सद्धी का मौसम था थे अपनी जो स्किन को किसी चिसकी आनिमल्स की स्किन के साथ ट्रीस के जो शरके के साथ वो ढख लेती थी व तो मतलब जो ऐसा उनका life style था ये फिर दीर दीर उन्होंने क्या किया एक दिन उन्होंने अब्जॉब किया दीरे-दीरे कि जब हम दो बड़े पत्थ्रों को लेगार आपस में उनके रगडते हैं तो उसे रगड की जो चोटी-चोटी स्पार्क्स हैं वह अगर ड्राइव मतलब सुखे पत्तों पर पड़ती है तो वह किसमें चेंज हो जाता फ्लेम में चेंज होता था मैं ऐसे उन्होंने फायर की डिस्कवरी की और उन्होंने फायर को फिर किसमें यूज किया जो मास वगएरा पकाने के लिए ठीक है अब हो में लाइटनिंग करने के लिए यूज करें